स्टार्ट। अपने देश से सुंदर कुछ नहीं, देश के सुख से बढ़कर कोई सुख नहीं, देश के दुख से बढ़कर कोई दुख नहीं। लोग तब अकेले हो जाते हैं जब देश को महसूस करना छोड़ देते हैं। सच्चा नागरिक तो वही है जो देश को हर पल महसूस करता है। देश को महसूस करने के लिए बड़ा आदमी होना या ऊँचे पद पर जा बैठना कतई ज़रूरी नहीं है। क्या यह बात छिपी है कि ऊँचे पदों पर बैठे कई लोगों को देश कभी महसूस नहीं होता है और ऐसे आम लोग भी हैं जिनकी आँखों से देश के लिए स्नेह बरबस बरसता है। वह बेहद गरीब, लाचार, बुजुर्ग महिला भी ऐसी ही थी जिन्हें देश महसूस होता था। मिदनापुर के होगला गाँव में उनका जन्म हुआ था। खुशी के दिन तो सपना थे। घोर गरीबी में भोजन पानी का ऐसा टोटा था कि पढ़ाई लिखाई का मुँह देखना भी संभव न हुआ। वैसे भी तब एक गरीब लड़की के लिए संघर्ष की कोई गुंजाइश नहीं थी, सिर्फ झेलना था। बमुश्किल सोलह की उम्र में उन्हें इकसठ के दूल्हे के हवाले कर दिया गया। विवाह का मतलब सही समझ में आता उससे पहले ही अठारह की उम्र में विधवा होने का दाग लग गया। तब विधवा होना किसी कड़ी सजा से कम नहीं था। ऐसा लगता था मानो जिंदगी ठहर गई हो। हम जानते हैं ठहरे हुए पानी का क्या होता है और उससे लोग कन्नी क्यों काटने लगते हैं। ससुराल ने ठुकरा दिया तो मायके लौटना पड़ा, लेकिन वहाँ भी भला कोई क्यों स्वागत करता। बेटियाँ तो वैसे भी बोझ या पराया धन समझी जाती हैं।
एक बार मायके से निकल गई तो फिर कैसे लौटेंगी? तो वह अठारह वर्षीय युवती भी मायके लौटी, लेकिन अलग ही चूल्हा डेरा डालना पड़ा। छोटे मोटे काम, मजदूरी, खेती से किसी तरह गुजारा चलने लगा। लेकिन खास बात यह थी कि वह गांव में किसी भी दिन ज़रूरत तकलीफ में खड़ी हो जाती थीं, खासकर बीमार और बूढ़ों की सेवा करते। उम्र साठ पार कर गई। गांव वाले अक्सर चर्चा करते थे कि एक गांधी जी हैं जो देश को आज़ाद कराने में लगे हैं। तब आज़ादी का मतलब था अंग्रेज़ों के हाथों शोषण से छुटकारा। आम लोग भी यह मानने लगे थे कि अंग्रेज़ों को अब जाना चाहिए, लेकिन वह बुजुर्ग महिला सोचती थीं कि यह तो बड़ी लड़ाई है, इसमें उन जैसे छोटों का क्या काम। छोटों से अपनी ज़िंदगी के सुख दुख ही संभल जाएं तो बहुत है। तब गांव से भी स्वतंत्रता सेनानियों का हुजूम निकलता था। वह दूर खड़ी बस देखती रहती थीं। स्टॉप।